Tiwari Academy में सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। आज हम कक्षा 10 गणित में पाठ 10 वृत्त की प्रश्नावली 10.1 हल करेंगे। इस प्रश्नावली में कुल चार प्रश्न हैं। इसमें पहला प्रश्न देखते हैं हम, एक वृत्त की कितनी स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं? देखो, वृत्त में स्पर्श रेखा किसी बिंदु से होकर जाती है। अब वृत्त पर ऊपर कितने बिंदु हो सकते हैं? अनंत बिंदु हो सकते हैं। तो जितने बिंदु हो सकते हैं उतनी स्पर्श रेखाएं। जैसे एक स्पर्श रेखा ये हो गई, यहाँ से कोई बिंदु लिया, इस पर स्पर्श रेखा, किसी भी बिंदु पे रखो, हर बिंदु पे एक स्पर्श रेखा खींच सकते हो। क्योंकि अनंत बिंदुओं से मिलकर वृत्त बना हुआ था, इसलिए वृत्त की अनंत स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। अब आते हैं इसके दूसरे प्रश्न पर। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे कितने बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है? अभी हमने ऊपर ही डिस्कस किया था कि वृत्त के सिर्फ एक ही बिंदु से होकर जाती है, तो एक ही बिंदु पर, यानी एक बिंदु पर इस पर प्रतिच्छेद करती है। वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को छेदक रेखा कहते हैं। देखो यहाँ पे क्या आएगा, छेदक रेखा। देखो जैसे ये वृत्त है, अगर दो बिंदुओं को मिलाएं हम तो ये जीवा है। देखो जीवा अलग चीज होती है और छेदक रेखा क्या होती है, जो वृत्त को काट के बाहर निकल जाए, ये छेदक रेखा है। जीवा है जो दो बिंदुओं को मिलाते हैं, अगर कोई रेखा यानी किसी जीवा को बढ़ा दिया जाए तो वो एक छेदक रेखा बन जाती है। तीसरा भाग, एक वृत्त की कितनी समांतर स्पर्श रेखाएं हो सकती हैं। देखो समांतर स्पर्श रेखाएं अगर खींचेंगे हम किसी वृत्त की, देखो एक रेखा यहाँ खींच दी हमने, एक स्पर्श रेखा, अब इसके समांतर जो रेखा खींचेगी यहाँ खींचेगी, इसके अलावा तो कहीं खींची नहीं सकती ना। तो हम अधिकतम सिर्फ दो समांतर रेखाएं खींच सकते हैं एक बार में। मतलब यहाँ के समांतर यहाँ खींच सकते हो आप, यहाँ किसी और रेखा के समांतर, इसके समांतर यहाँ खींच सकते हो, लेकिन एक बार में दो ही, यानी एक ही युग्म समांतर होगा, तो यहाँ दो ही समांतर रेखाएं खींच सकते हैं। वृत्त, यहाँ कृत लिख दिया गलती से, यहाँ वृत्त होगा। वृत्त तथा उसकी स्पर्श रेखा के उभयनिष्ठ बिंदु को, देखो यहाँ पे अगर जहाँ पे वृत्त उसको स्पर्श करता है उसे बोलते हैं स्पर्श बिंदु। तो यहाँ पे आएगा स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु। प्रश्न तीन, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के बिंदु P पर, देखो ये पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक वृत्त है, इसके किसी बिंदु P पर, मान लो ये बिंदु P है, P पर स्पर्श रेखा PQ, यहाँ पे हमने कोई स्पर्श रेखा खींच दी ऐसे, ये स्पर्श रेखा है PQ, ये Q आ गया। O से, यानी केंद्र O है हमारा इसका, O, O से जाने वाली रेखा से Q पर इस प्रकार मिलता है, मतलब O से Q को मिला दिया हमने कि OQ बराबर बारह, हमें यहाँ दिया हुआ है OQ बराबर बारह सेंटीमीटर है।
पी क्यू की लंबाई ज्ञात कीजिए, हमें पी क्यू ज्ञात करना है। यहाँ देखो ओ से पी को मिलाएंगे, त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है इसलिए ये कोण नब्बे डिग्री का है। और यहाँ लिख सकते हैं कि ओ पी लंब है पी क्यू पर, क्योंकि त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होती है, और ओ पी बराबर पाँच है, क्योंकि देखो यहाँ दिया हुआ है ना पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की बात कर रहे हैं। तो इसमें पाइथागोरस लगा देंगे, त्रिभुज पी क्यू ओ में पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग, कर्ण देखो क्या होगा नब्बे के सामने वाला, तो ओ क्यू का वर्ग बराबर पी क्यू का वर्ग प्लस पी ओ का वर्ग। अब ओ क्यू तो हमें बारह दिया हुआ है, तो बारह का वर्ग पी क्यू ज्ञात करना है प्लस पी ओ हमें दिया है पाँच, तो यह आ गया एक सौ चवालीस बराबर पी क्यू का वर्ग प्लस पच्चीस। अब पी क्यू को ज्ञात करेंगे अगर हम, पी क्यू का वर्ग बराबर एक सौ चवालीस माइनस पच्चीस, इसमें से घटा देते हैं इसको, चौदह में से पाँच गया नौ बचेगा, यहाँ बचा तीन, तीन में से दो गया एक और एक, तो पी क्यू का जो मान आएगा वर्गमूल एक सौ उन्नीस। तो देखो पी क्यू का मान निकालना था, अब इन देखो चारों दिए गए विकल्पों में से एक सौ उन्नीस लास्ट वाला विकल्प है, इसका मतलब ये वाला विकल्प सही है। प्रश्न चार, ये प्रश्नावली दस दशमलव एक का आखिरी प्रश्न है। एक वृत्त खींचिए, ये लो जी एक वृत्त खींच दिया है, और फिर एक दी गई रेखा के समांतर दो ऐसी रेखाएं, मतलब दी गई रेखा है तो एक दी गई रेखा हमने मान लो ये खींच दिया, ये दी गई रेखा है, के समांतर दो ऐसी रेखाएं खींचिए कि उनमें से एक स्पर्श रेखा हो और दूसरी छेदक रेखा हो। अर्थात हमें क्या करना है, एक रेखा को ऐसे खींचना है कि इसकी स्पर्श रेखा बन जाए और दूसरी रेखा इसको वृत्त को काटते हुए ऐसे जाए, और ये तीनों इसके समांतर हों। तो चलो हम इसको स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला काम ये है कि हमें जब हमने नाइन्थ क्लास में किया था कि किसी रेखा पर किसी बिंदु से लंब कैसे डालते हैं, इस वाले बिंदु से प्रकार रख के यहाँ चाप लगाएंगे ऐसे, और फिर इन दोनों बिंदुओं से ऊपर चाप लगाएंगे ऐसे बराबर दूरी लेके, और ये कट जाएगा, इस तरह ये लंब हो जाएगा। तो पहला काम हमें वही करना है। ये वृत्त का केंद्र है, इस केंद्र ओ पर प्रकार को रख के और ऐसा चाप लगाया जो इस वाली रेखा को दो बिंदुओं पर काटे। मान लो दो बिंदु ए और बी है। अब ए पर प्रकार को रखकर और ए बी के बराबर दूरी जो है उसके आधे से अधिक दूरी ले लो, या सिर्फ ए बी के बराबर दूरी लेके ऊपर एक चाप लगाया, उसी दूरी से बी से रख के एक चाप यहाँ लगाया। अब ये जो रेखा बनेगी पूरी, ये ये रेखा ए बी पर लंब है।
अब देखो स्पर्श रेखा बनाने के लिए क्या करना होता है, वृत्त के किसी बिंदु से, जिस बिंदु पर टच होती है वहाँ पे एक हमें रेखा खींचनी पड़ेगी। स्पर्श रेखा त्रिज्या पर लंब होती है, तो ये बिंदु अगर मान लो सी है तो ओ सी तो हमारा त्रिज्या हो गया ना, त्रिज्या पे लंब यहाँ पे जो रेखा बनाएंगे वो स्पर्श रेखा होगी। और लंब बनाने के लिए क्या करते हैं, एक हमने ऐसे चाप लगाया, फिर यहाँ पे एक चाप लगाया, यहाँ चाप। देखो ये पहला जो चाप होता है वो 60 डिग्री का होता है, दूसरा चाप 120 का हो गया। एक इस 60 और 120 वाले को अगर आधा कर दें, यहाँ रख के यहाँ चाप, यहाँ रख कर यहाँ चाप, तो ये जो रेखा बनेगी वो 90 डिग्री कोण बनाएगी और ये हमारी स्पर्श रेखा आ जाएगी। तो यहाँ क्या बनाना था हमें, एक स्पर्श रेखा बनानी थी, वो बन गई हमारी स्पर्श रेखा। मान लो ये सी डी या एम एन, एम एन स्पर्श रेखा है। अब हमें एक छेदक रेखा बनानी है, तो यही काम हम अंदर इस पूरी त्रिज्या पे कहीं भी कर सकते हैं। मान लो यहाँ करते हैं हम, यहाँ रखा प्रकार, यहाँ चाप लगाया, एक दो ऐसे कर कट लगाया और फिर ये रेखा जो आएगी ये छेदक रेखा आ गई। तो देखो ये स्पर्श रेखा आ गई, ये छेदक रेखा आ गई और ये दोनों ही इसके समांतर हैं। कारण कि देखो ये भी 90, ये भी 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री, संगत कोण तीनों में बराबर है ना, तो रेखाएं समांतर ही होंगी।